गाईज गूगल और यूट्यूब का एक बहुत इंटरस्टिंग फैक्ट अभी मैं आपको बताता हूँ क्या आपको पता है कि संद 2006 में गूगल ने यूट्यूब को 1.65 बिलियन डॉलर में खरीदा था और मज़े की बात ये है कि गूगल ने उस टाइम यूट्यूब का CEO सुजैन वजित्स की नमक महिला को बनाया और ये वही महिला थी जिसने 1998 में लेरी पेज और उसके दोस्त को गूगल कंपनी को स्टार्ट करने के लिए अपना गेराज रेंट पे दिया था और बाद में ऐस इन इंप्लोई उसने गूगल कंपनी को जोईन कर लिया और आज वो यूट्यूब की CEO है क्या ही इंटरस्टिंग फेक्ट इसके पहले तक आपको पता था और अगर नहीं पता था तो यूट्यूब पे ऐसे इंटरस्टिंग फेक्ट के लिए हमें सब्सक्राइब कर लीजिए या फिर इंस्टाग्राम पे फोलो कर लीजिए मिलते एगली वीडियो में ये घटा है 24 जून 1915 की जो पहला विश्वयूद चल रहा था तब एक हंगेरियन सोलजर पोल कैरन को एक बुलगेरियन सोलजर ने माथे के बीचो बीच ललाट पाली में जिसे फ्रोंटल लोब भी कहते है वहाँ पे गोली मार दी जैसी गोली लगी उसे इलाज के लिए ले जाया गया ओपरेशन के बाद उसके माते से गोली को निकाल दिया गया लोगों को लगा कि वो मर जाएगा लेकिन उसके बाद जो हुआ वो आप लोगों को सुनना चाहिए वो बंदा जिन्दा बचा लेकिन उसके बाद से यानि की ऑप्रेशन से जागने के बाद से उससी कभी नींद मैसूस ही नहीं हुई वो कभी सोया ही नहीं अब ऐसा क्यों हुआ यह तो कोई नहीं जानता लेकिन वो बंदा 1915 में जब ये इंसिडेंट हुआ उसके बाद लगबग 63 सालों तक बिना सोए जिन्दा रहा उसकी मृत्यू 1978 में हुई और आज तक भी ये एक रहस्य है गाईज इस रहस्य में घटना के बारे में सुनने के बाद आपको कैसे हैं?